जै हैं दोस्तों, स्वागत आप सबका Sleepy Classes के YouTube चानल पे, मैं उमीद करता हूँ आप बहुत बहुत अच्छे होंगे दोस्तों आज है 18th February और दोस्तों आज के दिन मुझे 2 relevant editorials लगे, दोनों ही हिंदू में समय को आज जो editorials है relevant लगे because election season चल रहा है तो इस करके काफी सारे editorial coverage from time to time Indian Express में भी, हिंदू में भी elections related ही चल रही होती है तो वो हमारी UPSC की त्यारी के लिए इतना जादा relevant नहीं होता तो ये दोनों analytical से article हैं, उनको हम discuss करेंगे और जैसे कि आप जानते हैं कि इस initiative में दोनों ही editorials में आपको end में question दिये जाएंगे, तो please question को attempt करिए, आपके मैं comments पढ़ता रहता हूँ कोशिस रहती है कि थोड़ा हम जितनी जल्दी हो सके आपके comments में जो आप answers लिख रहे हैं, उसको feedback दे सकें, उसको reply back कर सकें, काफी अच्छा लगता है तो 7-8 बच्चे हैं, वो मैं देख रहा हूँ कि daily basis पे answers लिख रहे हैं, लेकिन बाकी बच्चे क्या कर रहे हैं, बाकी बच्चे जरफ PDF लेके जा रहे हैं, तो वो क्यो नहीं participate कर रहे हैं तो मैं आपको request करूँगा फिर से कि आप इसमें participate करिए, देखिए ये free initiative है, YouTube में comment section में comment ही करना है, तो आपकी answer writing जो ability है, आप अगर ऐसे answer करते रहेंगे, तो आप देखिए 2-3 मिनों में आपकी answer writing ability कितनी better हो जाएगी ठीक है, तो having said that, आज की discussion हम शुरू करेंगे, तो दो articles की मैंने बात करी, एक article हमारा IR related है, GS2 related है, ये हिंदू में आया है, और दूसरा जो article है, वो भी हिंदू में आया, environment या climate change related है, जो के हमारा GS3 का topic बन जाता है, चलिए, तो पहला article, etching a trade line to bond beyond oil, तो दोस्तों जैसे अब हम बात कर रहे हैं, तो आज ही शाम को comprehensive economic partnership agreement sign होने वाला है, between India and UAE, अब हम FTA की बात करें, FTA या ने के free date agreement, अब देखिए, अब काफी आज की time पे ये misconception है, कि आत्मनिर्भरबारत की बात करें, हम making India की बात करें, कि वो बहुत protectionist policies होती है, कि inward looking policies है, इंडिया ने बात को protectionist हो रहे हैं, अब हमने पिछले 3-4 सालों में देखा, जो protectionist trend चल रहा था, चाहे वो अमेरिका की बात करें, जैसे Donald Trump, America first का slogan काफी carry on कर रहे थे, तो अब ऐसा देखने को लग रहा था, कि अमेरिका जो के leader रह चुका globalization का, वो ही अपनी economies को invert orient करने की बात कर रहा था, अब ह हम बहुत clear इस बात को लेगे कि देखें, हम अपनी economy को globalize definitely करना चाहते हैं, we definitely want कि जो हमारी economy है, that is very well integrated with the other economies of the world, और हम ये चाहते हैं, pandemic के चलते हमको ये मौका मिला है, कि कैसे जो supply chain facilities हैं, जो कि ideally China में ही based है, कैसे हम आत्मनिरबर भारत के चलते हैं, कैसे हम make in India के चलते हैं यहाँ पे supply chain facilities को और boost दे सकते हैं, हमको जरूरत क्या है, जरूरत है हमको ऐसे देशों के साथ और trade बढ़ाने की, जिसके चलते हमारी economy को और trade को और growth मिल सके, trade को growth मिलेगा, तो हमारी economy को भी growth मिलेगा, job creation भी होगा, तो यहाँ पे free trade agreements की बात आ जाती है, now, India की जो approach है, free trade agreement को लेके, its approach is already towards a meaningful market access, कि यह आप भी हमारी market access करिए, India बात को समझता है, कि given take वाली बात है, हम यह नहीं कह सकते हैं, सारा time के, हमारा agriculture sector weak है, हमारा manufacturing sector weak है, तो हमारी vulnerability जादा है, as compared to some other country, for example European Union, या for example Australia, या for example UAE, तो अभी Australia के साथ भी हमने early harvest trade deal sign करी है, which is a precursor to the FTA, तो हम भी आपकी market access करेंगे, आप भी हमारी market access करेंगे, कोई बात नहीं, FTA का purpose क्या है, freedom agreement का, कि भी जो आपकी बीच में barriers है, जो duties है, वो eliminate हो जाती है, अब इंडिया इस बात को लेके भी बहुत clear है, कि देखें कोई regional trade block, अब इंडिया RCEP का हिस्सा नहीं है, इंडिया ने 2019 में कहा जो manufacturing sector है, वो काफी जादा strong है, as compared to India, somehow, इंडिया ने RCEP में नहीं अपना participation दिखाया, तो इंडिया ने बात बहुत clear कर दी कि, देखें हम किसी regional trading block में जायना जाए, यह हमारी economic sovereignty है, यह हमारा फैसला है, लेकिन FTS की दिशा में हम जरूर जाना चाहते हैं, तो अब देखें अगर हम इंडिया की बात करें, तो अभी Australia के साथ FTA की talks चल रही है, UK के साथ FTA की talks चल रही है, European Union के साथ FTA की talks चल रही है, अमेरिका के साथ भी चल रही है, लेकिन अभी बीच में रुकावट आ गई है, और साथ में United Arab Emirates के साथ भी, यह top priority भी है, as far as FTA talks are concerned, ठीके तो बा ही कि अगर हम बात करें, तो United Arab Emirates भी उतना ही interested है, freedom agreement को push करने के लिए, जितना India है, ठीके अभी 2022 में यह बताते भी काफी खुशी हो रही है, कि अभी हम 50th anniversary celebrate कर रहे हमारे diplomatic relations की between UAE and India, ठीके, तो United Arab Emirates ने announce की थी अपनी इच्छा for a comprehensive economic trade partnership back in September 2021, तो UAE के agenda में India भी top list में है, त UAE भी 8 देशों के साथ FTA की बात कर रहा है, जिसमें से एक India है, ठीके, now SIPA makes UAE the preferred partner in the Gulf Corporation Council, now the UAE जैसे के आप जानते हैं कि strategically जो Arab Emirates है, बहुत एक strategic location पर लाए करता है, एक तरफ Persian Gulf है, एक तरफ Arabian Sea है, ठीके, बहुत effective sea lines of communication महां से पास करते हैं, so it is a very economic, it is a very important economic hub, in the Middle East and the West Asia UAE के relations हम देखे हैं, अभी पिछले 2020 के अगर हम बात करें, इस्रेयल के साथ भी रिष्टे काफी अच्छे हो चुके हैं, ठीक है, तो UAE को ignore नहीं किया जा सकता, in recent years, UAE through its vision 2021 has sought to diversify its economy, और ऐसा माना जा रहा है, WTG report के अगर हम माने, कि UAE की जो dependency है, देखे हैं, UAE के पास त sectors है, उस पे जाधा बढ़ा रही है, तो ये WTG report के साब से, 2012 से याने कि पिछले 10 साल से, जो growth हुई है, UAE में, that is largely because of the non-hydrocarbon sectors, but having said that, non-hydrocarbon sector से growth हुई है, but फिर भी, hydrocarbon sector बहुत ही important and strategic part अभी भी है, UAE की economy का, Now, अगर इंडिय और UAE की बात करें, तो इन दोनों ने diplomatic relations 1972 में established करें थे, तो अभी 50 साल पूरे हो गए है, ठीक है, Now, अब the greater push, अब देखिए, 2015 में, मोधी जी गए थे, UAE गए थे, Now, that was a first visit in the last 34 years, याने कि उससे पहले, 1981 में, इंद्रा गांदी जी, UAE गए थी, उसके बाद, कोई भी भारती प्राइम मिनिस्टर ने गया थे, तो मोधी जी 2015 में गए थे, 2017 में क्या हो था, 2017 में, जो Crown Prince of Abu Dhabi, of UAE, वो यहाँ पे आये थे, as the chief guest on the Republic date, 2017 का जो Republic date था, और वहाँ पिनोंने अपनी इच्छा जताई थी, कि क्यो ना, हम अपनी relationship को, अपनी दोस्ती को और जादा strengthen करें, और deeper करें, तो उस वकद यह agree करा गया था, 2017 में, कि जो हमारे bilateral relations है, उसको upgrade करना चाहिए to comprehensive strategic partnership, तो इंडिया और UAE का जो यह जो dialogue है, जो आज sign होने वाला है, जो आज deal sign होने वाली है, comprehensive economic partnership agreement की, SIPA इसको कहते हैं, यह शुरू हुई थी, September 2021 से, और अब देखिए, UAE और इंडिया दोनों ने यह काया, कि तब by the time 2022 जब end होता है, शाद उससे पहले ही हो जाए, कि हम freedom agreement भी sign करेंगे between both the nations, अब difference है, FTA के बीच म comprehensive economic partnership agreement के बीच में, वो difference अब हम discuss करेंगे towards the end of this editorial, अब trade and investment data की बात करें, तो अगर हम आज की बात करें, तो बहुत अच्छा trade है इंडिया और UAE के बीच में, तो अगर हम अभी पहले 9 महीनों की बात करें, और the fiscal year 2021-22, तो जो हमारा trade है UAE के साथ, that is more than 50 billion dollars, तो बहुत अच् है, now this makes UAE India's third largest trading partner, अब aim क्या है, aim है कि FTA sign होगा India और UAE के बीच में, तो जो हमारा trade है, जो हमारा trade है, वो 100 billion dollars से भी जादा हो, और अगर services trade की बात करें, तो वो आने वाले 5 साल में, अगर आज 50 billion से जादा है, तो आने वाले 5 साल में, हमारा merchandise trade 100 billion dollars से जादा हो, और जो trade related in services है, वो 15 billion dollars से जादा हो, अब ये उस time पर free trade agreement या SIPA की deal sign हो रही है, जब India एक एतिहासिक मोड पे है, India is on the verge of creating history by reaching the figure of 400 million dollars of merchandise export to different countries, तो ये अपने आपे बहुत बड़ी achievement है, कि हमारे forex reserves में बहुत बढ़ावती देखने को मिली है, और हमने बहुत exports करे हैं, अब UAE की बात कर अब बात करें, अब बात करें, इंजिनरिंग प्रोडक्ट्स की बात करें, तो हम अभी production linked incentives schemes के चलते भी बहुत sectors को incentives दे रहे हैं, हम make in India की बात कर रहे हैं, manufacturing sector को बढ़ाने की बात कर रहे हैं, defense indigenization की बात कर रहे हैं, तो UAE can serve as a very big market, provided हमारे हमारे हैं पर policies बिल्कुल सही तरीके से implement हो सकें, तो हमारा जो integration है, UAE के साथ और खुल जाएगा, और अगर UAE के साथ हमारा trade खुलता है, और जाधा integration होता है, तो indirectly हमारा जो trade होगा with the other Gulf nations, वो भी और जाधा deepen और integrate हो जाएगा, अगर हम United Arab Emirates की investment की बात करें इंडिया में, that is somewhere around 12 billion dollars, so this makes United Arab Emirates as the ninth biggest investor in India, तो बहुत सारी companies हैं, जिसने UAE में invest किया है, चाह टूरिजम सेक्टर की हो, hospitality की बात करें, catering की बात करें, education की बात करें, education exchange programs बहुत हैं, UAE और इंडिया के बीच में, ठीक है, retail की बात करें, तो इस तरह के sectors में काफी integration देखने को मिल रहा है, between the Indian entrepreneurs and the entrepreneurs sitting in UA now, अब अगर हमारी free debt agreement deal यहाँ पर sign होती है, तो हमको कैसे एक spring board मिल सकता है, अपने exports को और increase करने का, हमारा जो aim है, हमारा aim है कि अभी हम 400 billion dollars का, हम अभी हमने बात करें कि हमारा जो merchandise exports है, that is around about 400 billion dollars, that is very historic, so very good, after another 8 years, तो यानिके 2030 के towards, हम क्या target कर रहे हैं, हम ये target कर रहे हैं 1 trillion dollars in merchandise export, as well as 1 trillion dollars of service export, तो ये बहुत ambitious target है, तो UAE के साथ हमारा अगर free debt agreement sign होता है, तो बहुत अच्छा रहेगा, लेकि बहुत अच्छी per capita income है UAE की, ठीक है, बहुत prosperous nation है, चोटा सा देश है, लेकिन बहुत prosperous है, per capita income की बात करें, तो कही गुना जादा है इंडिया से, और strategically ब अगरेविया हो गया, कुवेत हो गया, भारेन हो गया, अबान हो गया, अब UAE की इनके साथ एक common market है, custom union है, तो अगर हमारा FTA होता है UAE के साचाइन, तो हमारी जो accessibility है, हमारे goods की accessibility है, हमारी जो market penetration है, वो और deeper हो सकती है with this region also, not only in the Gulf Corporation Council, but also in the greater Middle East, जिसमें आपकी कुछ African लिब्या की बात करें, तुनिश्या की बात करें, वो देश भी आ जाते हैं, now this can help India to become a part of that supply chain, especially अगर हम बात करें, handlooms की, handicrafts की, textiles की और pharma की, ठीक है, हम तो वैसे भी pharma, we are known as the pharmacy of the world, ठीक है, कितनी सारी vaccines की production यहाँ पर हमारी करे जा रही है, तो यह हमारे strengths है, handicrafts, handlooms क अगर हम बात करें, लेकि बांगलादेश कितना आगे जा चुका है, अगर हम handlooms और handicrafts की बात करें, ठीक है, हम vocal for local की बात करते रहेते, तो कितने सारे हमारे geographical indicator tax products हैं, जिनकी penetration बाहर countries में इत्ती जादा नहीं है, जिसको और बढ़ाया जा सकता है, through signing these FTAs, whether it's with Israel, whether it's with Australia, whether it's with UK, whether it's with Australia, whether it's with European Union, or whether it's with United Arab Emirates, तो यह हमारा Gulf Cooperation Council है, ठीक है, तो यह देश है सारे के सारे, यहाँ पे UE है जिसका capital क्या है, अबुदाब इसका capital है, यहाँ पे आपका Persian Gulf आ जाते हैं, तो बहुत strategic sea lines of communication जो है, यहाँ पे pass करते हैं, तो strategically it's in a location which is very well placed, अब थोड़ा difference की ब है, देखिए, जो SEPA है रहा, it is a diluted version of free debt agreement, तो FTA याने के free debt agreement, SEPA stands for comprehensive economic partnership agreement, यह दोनों terms को use किया जाता है, as describing economic pact between the countries, जो के aim किये जाते हैं, as far as reducing the tariffs are concerned, कि कैसे bilateral trade को बढ़ाया जा सकता है, बहुत reducing the tariffs, लेकिन एक फरक क्या है, जो fundamental फरक है between FTA and SEPA, is that कि SEPA है, that aims at lowering the trade barriers, not eliminating it अगर आप किसी देश के साथ, आप, आपने SEPA sign किया है, तो for example, अगर हम बात करें, इंडिया और South Korea का SEPA था, 2009 में sign किया गया था, तो यहाँ पे trade barriers कम हो जाते हैं, eliminate नहीं हो जाते हैं, elimination of trade barriers कब होती है, जब आपका free debt agreement sign किया जाता है, तो यह difference यहाँ पे समझना जरूरी इसको 200 शब्दों में आप आंसर करें, यूट्यूब के comment section में आप इसको 400 शब्दों में भी कर सकते हैं, 100 शब्दों में भी कर सकते हैं, bracket में लिख देना, कि in short इसको हम answer कर रहे हैं, ताकि यह न लगए कि आपने question को जादे elaborate नहीं किया, तो आप bracket में लिख सकते हैं, कि in short हम briefly इसको mention करें, 70, 80, 100 words में जितने भी words में आप करना जाते हैं, चाहें तो आप इसको well structured way में 250 words में भी कर सकते हैं, जितनी जल्दी हो सके का हम try करें कि आपको उसका feedback दें और वहीं पर आपको उसमें review करके comment section में ही comment करें, तो यह question से tutorial में से बनता है, तो अगला editorial, यह last tutorial रहेगा अजका, अब planetary adjustment, बना interesting article है, छोटा सा article है, अब बात यहाँ पे करी जा रही है कि क्या planet fragile है, कि यहाँ पे जो इस धरती पे रहने वाले लोग है, कि वो fragile है, क्या कुदरत बहुत fragile है, कि भई जो लोग यहाँ पे रहते हैं, वो fragile है, तो अभी recently प्रदान मंत्री ने क प्रदी कमी है, वो commitment में fragility है, not in the planet, ठीक है, लेकिन वास्तिक, अगर हम reality की बात करें, वास्तिकता की बात करें, तो वो काफी complicated है, अब अगर हम बात करें, ने इंडिस वाली civilization भी पड़ी है, ठीक है, आपने prehistoric period पड़ा है, सारा आपने ancient history पड़ी है, तो ठीक है, अब civilization जब से शुरू हुई है, ठीक है, civilization शुरू होना, याने कि देखें, अब जब से iron की discovery हुई है, तो जंगल काटे गए, पेड़ पौदे काटे गए, फिर शहर बसने शुरू हुए, केती बाड़ी शुरू हुई, wheat and rice की cultivation शुरू ही, ठीक है, अब उस time पे तो नहीं पता था लोगों के, wheat and rice, methane emit करता है, के कौन सी greenhouse gas emissions होती है उसमें से, लेकिन ये एक progressive चीज़ जो चलती है आर इतने सालों से, अब agriculture भी बहुत major contributor है towards greenhouse gas emissions, पेड़ पौदे काटने से, शहर बनने से, सडके बनने से, जरूरी भी है, हम जंगलों में नहीं रह सकते हैं, हम 5 trillion dollar economy का सपना जंगल में रहके, अंधेरे में रहके नहीं देख सकते हैं, तो जुरूरी भी है, शहर बने, सडके बने, walls बने, लेकिन अगर हम human civilization के origin की बात करें, तो human civilization has started by disturbing the ecological balance, ये एक बहुत well established बात है, और इसके जो impacts हैं, अब ये तो नहीं है कि एकदम से अब हम ancient history अगर पढ़ रहे रहे हैं, ये जो global warming related events हो रहे हैं, जो greenhouse gas emissions की concentration बढ़ रही atmosphere में, this happened progressively over a period of time, ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं, industrial revolution की, ठीक है, चाहे वो UK में हो, चाहे वो US में हो, European देशों में हो, India में हो, ठीक है, तो इसके चलते हैं, बहुत सारा focus industrial revolution में किस पे किया गया था, fossil fuels पे किय आ गया था, ठीक है, atmospheric changes due to the dawn of the industrial age and the utilization of fossil fuels happened very, very fast, relatively speaking, in a blink of an eye, now, अब जिसने सबसे ज़्यादा सफर किया, global warming के चलते हैं, climate change की impacts के चलते हैं, चाहे सुनामी आ रही है, चाहे साइकलोन आ रहा है, चाहे ड्रॉट हो रही है, चाहे बहुत गर्मी हो रही है, बहुत सर्दी हो र करने वाला है, या वो लोग जिनके पास अपने आपको बचाने के लिए, अपने आपको resilient बनाने के लिए, अपने आपको इन impact से mitigate करने के लिए बहुत कम resources हैं, अगर fragile का मतलब है कि भई, what to mean a brittleness, needing care, then in इस article के साब से, जो fragility है, वो planet में नहीं है, धर्ती में नहीं है, वो लोगों में है, जानवरों में है, और लोग और जानवर, planet इस article के साब से यहाँ पे बात करी जारी कि जो आपका planet है, जो धर्ती है, वो तो रहने वाली है, धर्ती कहीं नहीं जाने वाली है, लेकिन लोग आने वाले time में रहेंगे, क्या जानवर यहाँ पे आने वाले time में बाइ 2070 अब देखे 2070 तो भी बहुत दूर है 50 साल पड़े हैं लेकिन आज की बात करें अब इंडिया का पोजिशन ही है कि हमको कोई जोर जबर्दस्ती करके नहीं कह सकता कि आप net zero आने वाले 10 साल में चीफ करो कि आने वाले 15 साल में चीफ करो हम developing देश हैं हमको और develop होना है हमको गरीबी से लड़ना है हमको hunger से लड़ना है तो अभी हमको economically और empower करना पड़ेगा खास करेंगे जो marginalized लोग है उसके चलते हैं अगर हम ज़्यादा fossil fuels burn करते हैं उसके चलते हैं ज़्यादा कोईले का utilization करते हैं तो हमारा right बनता है क्योंकि यह हमारी उपर injustice किया जा रहा इतने सालों से कि fossil fuels की utilization for meeting developmental needs सरफ developed देश कर रहे थे पर यह justify करता है इंडिया का stand जो climate justice का stand है यह सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूं क्या यह justify करता है इंडिया का stand कि अभी हम और fossil fuels burn करेंगे क्योंकि हम थोड़ा भी develop हो जाए उसके बाद फिर हम यह renewable energy की बाते करेंगे सारी अगर इस तरह से हम चलते रहे तो definitely अभी देखिए बातावरण को तो नुकसान बुचाएंगे बुचाएंगे ठीक है कुदृत को भी नुकसान बुचाएंगे संतुलर नहीं बन पाएगा बट क्या हम इस बात को realize कर पा रहे हैं कि हमारा जो justification है climate justice को लेके उसे हम कितने ल agreements भी sign कर रहे हैं different different देशों के साथ तो वहाँ पे climate justice की बाद green house gas emission reduction की बाते आती है greener technologies की बाते आती है लेकिन बात सोचने वाले यहाँ पर यह है दोस्तों कि अगर हम इस रस्ते भी चलते रहे और यह justification देते रहे कि हमार सथ injustice हुआ हम develop नहीं हो पाए और हमको develop होने के भी अपने आपने बहुत बड़ा सवाल है और हमारी जो population है इतनी विशाल रेट सो गरोड की अबादी आने वले समय में और अबादी बढ़ेगी that is valuable to climate change ठीक है इंडिया must accelerate and prioritize the transition to energy resources जो के संतुलन को कम से कम बगाडे यानि कि जो कुतरत के संतुलन को कम से कम बगाडे यहा जाने कि धरती यहीं पर रहने वाली धरती फ्रजाइल नहीं है जो लोग है वो फ्रजाइल है पहले लोग मनेंगे धरती फिर भी रहेगी तो यहां पर खत्रा किसको है लोगों को है global warming से climate change से question क्या बनता है इंडिया's understanding of climate justice is not in sync with its commitment towards net zero क्या आप इस बात से सहमत हैं अगर ह पहले आपको कल भी बताया था कि 24 days UPSC means answer writing program है तो इसके regarding कवल सर नहीं वीडियो भी शेर किया YouTube में तो इस तो यह हर महीने यह batch चलेगा तो अभी जो recent जो latest batch है 21st Feb से शुरू होने वाला है काफी comprehensive means answer writing और से तो अगर आप चाहते हैं कि आपके answers को detailed feedback मिले marks मिले ठीक है आप एक live discussion में अगर engage होना चाहते हैं अगर आपको personal mentorship भी चाहिए तो यह सब facilities आपको कवल सर प्रवाइड करेंगे एक real time 247 telegram support group रहेगा आप कभी मर्जी चाहें कोई सी भी चीज़ के उपर आप कवल सर से बात कर सकते हैं कोई आपको issue mains में आ रहा है कोई आपको issue UPSC की त्यार कि इसके बारे और जानकारी ले सकते हैं चलिए तो आज के लिए दोस्तों इतना ही मिलेंगे कल और एटोरिल्स के साथ तो आप अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए thank you so much जैहिंद